अब आप लोगों को 77 डेस का प्लैन मिलेगा टोटल 11 विक का यह प्लैन है थोड़ा सा लेंदी चला गया बट वह कहते है ना कि किसी चीज को 10 साल पढ़ने से अच्छा है कि एक बार में ही ऐसा पढ़ो कि फिर उसे दुबारा ना पढ़ना पढ़े समझे और इसलिए थोड़ सा लिंदी लेके जाओ टाइम आपके पास बहुत है में में एक्जाम पक्का नहीं होगा कनफॉर्म रखो यह 22 से लेकर के 9 में तक का यह पूरा का पूरा सेडियूल है यह रहा आपका सेडियूल समझे तो अब देखो जैसे यह बुक देख रहो ना एक साल से पढ़ रहा ह से जाना हौन यहाँ से के सर फिर को घम के लिए आपको जाना पड़ेगा तो वह समझ से ब्वात बढ़ा रहा ज्यादा वह जाता समझे तो यह नीट पीजी की तरह यह ञांटे की net और इंटर्व्यू वेगर 8-9 गंटे का होता है रिसर्च करना पड़ता है विदाउट रिसर्च किये हुए इसमें धाल गल्ले माली नहीं है समझे सर्जन बनना तो रिसर्च करना पड़ता है और भी बहुत कुछ है नहीं तो आपको ऐसे नॉर्मल नॉर्मल चाहिए स्टेप चड़ना होता है रिसर्च करना और खुद का पेपर लिख करके देना समिट करना होता बहुत बहुत ज्यादा आई-लेवल की चीज़े है वह सब पर छोड़ो इधर आजो नाइन्थ में तक का यह प्लैन है ट्वंटी से नाइन्थ में मतलम में में आपका एक्जाम नहीं हो बोगे ना इंडिया के गॉवर्मेंट कॉलेज में और इंटर्सिव के टाइम याप सिर्फ कॉल करना मुझे पक्का आऊँगा समझे और यह अलग फिल्ड है करोगे इंटर्सिव तो उसमें बहुत ज्यादा मजा आता बहुत ज्यादा यह जैसे खुद का इंजामपल दू तो open heart surgery और उसके साथ मुहमद रफी के गाने समझे यह जो combination open heart surgery जहां पर आपका heart arrest करवा दिया जाता artificial से आदमी जिन्दा है समझे बहुत बड़ा सा है सा मसीन होता है उसे connect करके सारग उच करते है blood supply circulation पूरा यह करता है और उसका heart काम करना बंद हो जाता है और पीछे हलके से sound में मौहमद रफी का गाना चलता है mainly वो लोग चलाते हैं यह अब देख ले ना इसे क्या प्रणाउंस करते हैं लिए यह कुछ करके लड़की है उसका song बट यह मैं चलवाता हूं अपने लिए तो ऐसा है यह फिल्ट बहुत बहुत मज़ेदार थोड़ा महनत है महनत आपको कुछ पाने के लिए कुछ आर आपको करना पड़ेगा समझे सो यह यह plan plan आपको मैं PDF में देदूंगा और समझे कुछ भी impossible नहीं है कुछ भी impossible नहीं है यह सब अभी CA का result हुआ मेरा एक friend था वो मतलब क्या बोलू निकाल लिया एक बार भी drop नहीं कुछ नहीं four and half year लगा हो गया समझे साथ में पढ़े बच्पन से और उसका CA क्लियर हो गया तो वह बोलते हैं ना CA करने के लिए 8-9 साल लग जाते हैं वो सब सिर्फ बोलने के लिए पड़ अगर किया जाए तो बहुत असानी सी कर सकते हैं तो वह first attempt में उसका सारा कुछ clear हो या भी CA बन गया ऐसे बहुत सारे आपको कहानिया मिल जाएगी समझे है नीट हो या कुछ भी हो तो आप कर सकते हो all India rank के लिए prepare कर मार्क्स आपका जैसे राची रेम्स का 603 और ब्यार में 620 के करीबन कट अफ जाएगा उस हिसाब से अगर आपको इतना लाना तो इस हिसाब से आपको स्कोर करना पड़ेगा बायोजी में 340 प्लस chemistry में 150 प्लस physics में 140 प्लस अब कुछ कुछ important chapters है वो भी बता देते हैं बायो 220 मार्क्स का question paper में आएगा ही आएगा फिजिक्स में यहापे Newton's law of motion work power energy circular motion collision center of mass modern physics thermo heat transfer के टीजी को और आप लोगों का है कैलोरी मीटर magnetic current AC electrostatic shm and webs और optics total 140 के करीबर निये physics में लाएगा तो इतना कर लेता है तो समझो कि आपका almost neat clear chemistry बहुत मदद करेगा chemistry तरीका से इंसियाटे पढ़ लो बहुत हेल्प करेगा यह आप लोगो पीडिया फॉम में दो दूँगा समझे इसमें कुछ कुछ चीज है जो कि आपको समझाना है वह थोड़ा सा देख लेना बस यहाँ पर जैसे यह जो डैस और एरो दे रखा है इसका मतलब है कि रीपीट करना मतलब की जो मंडे को आप लोग पढ़े ना मंडे ट्यूजडे बेरनेस्टे करके दिया वह आपको ट्यूजडे को भी पढ़ना और सेटेडे कोशिज करना की एक्जाम देने के लिए समझे और एक्जाम देना सेटेडे संदे को यहाँ पर मैंने खुद से भी लिए कि सेटेडे संदे को आपको एक्जाम होना जुरूरी है आप लोगों को 9th of May को almost कतम हो जाएगा स्रिफ फिजिक्स के दो चैप्टर बचेंगे दो च स्रिफ फिजिक्स बचरा बाइलोजी बहुत पहले खतम हो जाएगा अगर इसको फॉलो करते हो तो केमिस्ट्री भी खतम हो जाएगा गैसे से कोशेट पूछे जा रहे हैं फिजिकल केमिस्ट्री से एक चैप्टर है गैसे वह देख लेना कॉम्मिनिकेशन आप लोगों का में बस्ता रोटेशन बच्ता वहलास तग गीचा ग्रेविटेशन भी एक है ग्रेविटेशन शूट गया इसमें यहां पर ग्रेविटेशन भी है संजेज चूट गया उसे आगे बढ़ा लेना रहे भी डिशिकल और यह बहुत फॉट यह लोगा तो यह भी वेनेस ते से 2021 में आएगा मतलम आएगा समझे उसका वेलुसिटी वेगरा देख लेला सेटलाइट गा तो यह सारा कुछ आपके सेड्यूल और यह मिल जाएगा पीडिया फॉर्म में क्योंकि एक एक चीज बताऊंगा तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा वीडियो में समझे तो इसलिए इतना पर ही रखता हूं लिंक मिलेगा पीडिया में जाकर के क्लिक कर लेना तो थांक्स अंबेस्टर फ्लक फॉरी रिग्जाम फिर से बोल र में रैंक पर फोकस करूं मांक्स पर फोकस मत करूं